स्वागत है आप सबका वाइटिलिटी टी ट्वेंटी ब्लास्ट के एक और मुकाबले के अंदर। यह मैच है मिडिलसेक्स बनाम ग्लोचेस्टरशायर के बीच में, जो खेला जाएगा काउंटी ग्राउंड चेल्म्सफोर्ड के ऊपर। मैच टाइमिंग है रात के दस बज के पैंतालीस मिनट। तो पॉइंट टेबल देखते हैं। तो यहाँ पर आप देखिए जो मिडिलसेक्स की टीम है इस टूर्नामेंट से बाहर हो चुकी है। ये सिर्फ यहाँ पर औपचारिकता पूरा करने के लिए खेल रही है। ग्रुप स्टेजेस के अंदर एक टीम मैक्सिमम चौदह मैचेस खेलती है। इस टीम ने बारह मैचेस खेले हैं, तीन जीती है, छह हारी है, तीन मैच नो रिजल्ट गया है और इनके मात्र नौ पॉइंट्स है। और ये भी आप कह सकते हो ये जो ग्रुप है ना, इसके अंदर सबसे खराब नेट रन रेट इनका है मिडिलसेक्स का। वहीं अब देखें जो दूसरी टीम है ग्लोचेस्टरशायर, इनके क्वालिफाई करने के चांसेस हैं। कैसे? अब देखो आप यहाँ पर सरी क्वालिफाइड है, इसके आगे क्यों लग चुका है, और ससेक्स भी क्वालिफाई कर जानी चाहिए, बहुत बढ़िया खेल रही है। सोमरसेट हमेशा क्वालिफाई कर जाती है, आमतौर पर देखा गया one of the best team बन के उभरती है समरसेट। अब देखो ये जो लड़ाई है ना, ये इसेक्स और ग्लोचेस्टरशायर की है। ये दोनों टीम्स के पंद्रह, आई मीन इसेक्स के पंद्रह पॉइंट्स है और ग्लोचेस्टरशायर के तेरह पॉइंट्स है। अगर इस मैच में ग्लोचेस्टरशायर जीतती है और इसेक्स आने वाला मैच हार जाती है तो ग्लोचेस्टरशायर क्वालिफाई कर सकती है, because इनका नेट रन रेट बहुत बढ़िया है। तो देखते हैं इस गेम में क्या होता है, देखने लायक ये मैच होने वाला है। तो let's see, it's a must win game for Gloucestershire और बहुत बड़े मार्जिन से नहीं, बस इनको सिर्फ इस मैच को जीतना है। और इस वीडियो में डिस्कस क्या करेंगे, पिच के बारे में बात करूंगा कि कंडीशंस कैसी होती है। रिसेंटली हमने यहाँ पे मैच देखा था चौदह जुलाई को, इसेक्स और सरी का मैच था। और ये जो मैच है ये मिडलसेक्स का होम ग्राउंड के तौर पे इस गेम में यूज़ किया जा रहा है। लॉर्ड्स के ऊपर हमने अभी कल ही मैच देखा था, विमेंस का मैच इस वजह से इस वेन्यू के ऊपर मैच नहीं रखा गया, वरना मिडलसेक्स का होम ग्राउंड लॉर्ड्स है। तो बहुत से पॉइंट डिस्कस करेंगे, मजा आएगा। मैचअप्स भी हैं स्टूडियो के अंदर जो आपको कॉन्फिडेंस देगा एक प्लेयर को ड्रॉप करने में और पिक करने के अंदर। तो देखते हैं इस क्लैश में क्या होता है। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, फायदा क्या, लाइनअप्स के बाद कोई भी अपडेट आएगी मैं टेलीग्राम पे दे दूंगा। टेलीग्राम का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन और नीचे कमेंट सेक्शन में दिया हुआ है। तो काउंटी ग्राउंड चेल्म्सफोर्ड के ऊपर मैच, जहां पर इसेक्स वर्सेस सरी का मैच था चौदह जुलाई को। उस गेम में 189 बनाया नौ विकेट के नुकसान पे जो टीम थी सरी की। बहुत अच्छी पारी खेली थी यहाँ पे Will Jacks ने कुछ नब्बे रन की। फिर इसेक्स चेस करने आती है, 176 बनाया, आठ विकेट के नुकसान पे टारगेट चेस नहीं कर पाए। इससे पहले 187 बना, तीन विकेट के नुकसान पे, चेसिंग टीम एक सौ पैंसठ बना पाई। 166 बना, चेसिंग टीम 170 बना दी, चेस कर गई 16.5 ओवर्स में। 178 बना टारगेट यहाँ पर 15.4 ओवर्स में चेस हो गया, 166 बना, टारगेट यहाँ पर चेस हो गया, 203 बना और टारगेट चेस हुआ है। तो इस वेन्यू के ऊपर जो इस सीजन के अंदर सात मैचेस हुए हैं चेल्म्सफोर्ड के ऊपर, ये अंतिम मैच है इस वेन्यू के ऊपर। इसके बाद यहाँ पर एक भी मैच नहीं होगा इस टी ट्वेंटी ब्लास्ट में। तो सात में से दो मैचेस बैटिंग फर्स्ट करते हुए जीते गए। रिसेंटली दो मैच हुए वो बैटिंग फर्स्ट करते हुए जीते गए, वरना इससे पहले जो सारे मैचेस यहाँ पर हुए थे वो सब चेस करते हुए जीते गए थे। तो ये आपको ध्यान रखना है, पाँच मैचेस चेस करते हुए जीते गए पिछले सात मुकाबलों की मैं बात करता हूँ। तो मिडिलसेक्स अठारह में से छः मैचेस जीती है, ग्लोचेस्टरशायर यहाँ पे छः में से एक मैच जीती है। प्रति और आठ के आसपास इजीली रन बनते हैं, बहुत छोटी बाउंड्री रहती है यहाँ की। और इस वनी पे जो लास्ट मैच था एसेक्स और सरी का, दस विकेट पेस और सात विकेट स्पिन के नाम रहा। ओवरऑल जो अभी तक सात मैचेस इस वेन्यू के ऊपर हुए हैं, पेसर्स ने 54 विकेट निकाला है, पहली पारी में 33, दूसरी पारी के अंदर 21, राइट आर्म पेसर सैंतीस, लेफ्ट आर्म पेसर का सत्रह विकेट है, स्पिनर्स के अड़तीस विकेट रहे, इन्होंने भी यहाँ पे बहुत अच्छी बॉलिंग कराई है। पहली बारी में अठारह, दूसरी बारी के अंदर बीस, ऑफ स्पिनर्स का सात, लेग स्पिनर्स का अट्ठाईस और लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर्स का तीन विकेट है। बस यहाँ पर करेक्शन है, ध्यान रखना, सात आएगा यहाँ पे टू स्लैश सेवन, सात मैचेस की डेटा ये। ये पिच देख सकते हैं आप, तो जो यहाँ की पिच इस तरह से दिखती है चेल्म्सफोर्ड की, बढ़िया ट्रैक होता है। स्क्वायर बाउंड्रीज यहाँ पे 66 मीटर्स की, सामने छोटा ग्राउंड है ये, पचपन मीटर की यहाँ पे बाउंड्री रहती है। स्टेडियम को पूरा व्यू। वेदर फोरकास्ट क्लियर है, बारिश के यहाँ पे बिल्कुल भी चांसेस नहीं है, ये आप देखें। तो चलते हैं अब आगे की तरफ। दोनों टीम्स ने आपस के अंदर खेले हैं तेईस मैचेस, चार जीती है मिडिलसेक्स, सत्रह जीती है ग्लोचेस्टरशायर, एक मैच टाई, एक मैच नो रिजल्ट गया है। और चेम्सफोर्ड के ऊपर दोनों टीम्स पहली बार आमना सामना करेंगे। इसका नाजी इस मैच में अवेलेबल है, पिछले कुछ मैचेस इसने मिस करे थे। कप्तान है इस टीम के मार्टिन एंडरसन के साथ ओपन कर सकते हैं, Louis du Plooy, Max Holden, Ryan Higgins, Jack Davis, Luke Holman, भाई क्या गजब के फॉर्म में बंदा, Tom Hallam, Henry Brooks, Blake Cullen, Non Cornell आपको दिख सकते हैं। वैसे जशुआ डी कैरीज भी आ सकता है जो बहुत अच्छा प्रदर्शन दे रहा है इस टीम के लिए। ग्लोचेस्टरशायर कैम बेनक्रॉफ्ट और माइल्स हैमंड ओपन करते हैं। James Bracey one down wicket keeper batter है। बीओ वेबस्टर ऑस्ट्रेलिया से आते हैं, ऑलराउंडर है और right arm medium pace bowling कर रहे हैं। पहले स्पिन डाला करते थे, अब मीडियम पेसर बन गया है। जैक टेलर राइटी बैटर, कप्तान है और बहुत अच्छे परफॉर्मेंस आ रही है इनकी। Ben Charles Worthy, Oliver Price, David Payne, Josh Shaw, Matt Taylor, Tom Smith आपको दिख जाएंगे जो पूरी तरह से फिट और पिछले गेम में तीन विकेट हॉल लेके आ रहे हैं। लुइस डुप्लॉय दो मैचेस में पैंतीस रन है, एटीट्यूड के अंदर बैटिंग फर्स्ट है, चेस के ऊपर उनतीस नाबाद, वेन्यू के ऊपर ग्यारह रन से चेस करते हुए। रिसेंट फॉर्म बहुत ख़राब रहा है, मतलब इतना बड़ा प्लेयर जो जाके अलग अलग लीग्स में खेलता है, P S L, S A twenty, यहाँ पे रन नहीं बन रहे इसके, अट्ठाईस छः छः अठारह ग्यारह छत्तीस बारह। मार्टिन एंडरसन तीन मैचेस में छप्पन रन पाँच विकेट है। बॉलिंग खैर इस टूर्नामेंट के अंदर इसने ना के बराबर करी है।
चार और बावन है बैटिंग फर्स्ट। वेन्यू के ऊपर चार मैचों में एट्टी सिक्स रन है, चार विकेट, पाँच उनचालीस तेईस पे आठ और चौबीस नाबाद। फॉर्म सही रहा है, तीस बावन चौरासी नाबाद, बहुत सही खेला लड़का है। जैक डेविस दो मैचेस में निन्यानवे run, batting first forty six not out, fifty three, चार स्टंपिंग है दो मैचेस के अंदर, सेपरेटली दो दो स्टंपिंग करी थी इसने दो गेम्स के अंदर। जैक डेविस का चार मैचेस में इस वेन्यू के ऊपर सेवेंटी सिक्स रन और दो कैच है, बैटिंग फर्स्ट आठ, चेस के ऊपर तेईस बाईस और तेईस है। रियान हाइगिंस सात मैचेस में एक सौ पच्चीस रन, तीन विकेट, दस की इकोनॉमी, एक्स क्रिकेटर है ये ग्लूचेस्टरशायर का। वेन्यू के ऊपर सात मैच एक सौ पैंतीस रन, दो विकेट, दस की इकोनॉमी भी यहाँ पर इसकी है। रिसेंट फॉर्म एक रन एक विकेट, एक रन दो विकेट, सात रन जीरो विकेट, बढ़िया वैल्यूबल एसेट हो सकता है आपके लिए फैंटेसी टीम में। ल्यूक हॉलमैन, मतलब क्या प्रदर्शन है इस बंदे का, पिछले तीन गेमों में बारह विकेट लेके आ रहा है ये, चार विकेट, तीन विकेट, पाँच विकेट, नौ रन एक विकेट, बारह रन जीरो विकेट, बीस रन नाबाद दो विकेट, सत्रह रन एक विकेट, दो रन दो विकेट, तेईस रन तीन विकेट, मतलब कमाल का क्रिकेटर है। वेन्यू के ऊपर पाँच मैच में सात विकेट है, सत्तावन रन भी हैं और आज तक इस वेन्यू के ऊपर ये कभी विकेटलेस गया ही नहीं है। वेन्यू के ऊपर सात में, I mean head to head के अंदर सात मैच में ग्यारह विकेट है, मतलब क्या प्रदर्शन रन बंदे के। Hats off to Luke Holman. फिर आपको यहाँ पे जो क्रैकनिल दिख जाते हैं, कोई खास फॉर्म नहीं है इस बंदे का। नंबर सात मैचेस में वन सेवेंटी सिक्स रन है हेड टू हेड के अंदर। वेन्यू के ऊपर चार मैचेस में एक सौ पाँच आएगा, इसको करेक्ट कर लेना। पाँच मैच में एक सौ बारह रन है। फॉर्म चार नाबाद बारह तीन उनचालीस चौबीस, बैटिंग नहीं आई छः सैंतालीस एक बाईस तीन एक दो इकहत्तर। मार्क स्टोनमैन को स्क्वाड से ड्रॉप कर दिया तो मैंने इसके स्टैट्स से निकाल के रखे थे, वैल्यूबल नहीं है अब। जोशुआ डी कैरीस इकतीस रन हेड टू में बैटिंग फर्स्ट, बॉलिंग नहीं कराई थी उसके अंदर, पार्ट टाइमर ऑफ स्पिनर है ये, मतलब पार्ट टाइमर से तो बहुत बेहतर। वेन्यू के ऊपर दो मैचेस में दो विकेट है, दोनों इनिंग्स में एक एक विकेट निकाला है, नौ की इकोनॉमी है। फॉर्म इकतीस नाबाद तीन तीन सात रन एक विकेट, छः रन एक विकेट है। टॉम हेलम नौ मैचेस में ग्यारह विकेट है, बॉलिंग फर्स्ट तीन में तीन, बॉलिंग सेकंड छः मैचों में आठ विकेट है। ये टूर्नामेंट थोड़ा सा शांत गया, वरना बहुत हाई क्वालिटी बॉलर है ये। नौ मैचेस के अंदर ग्यारह विकेट इस वेन्यू के ऊपर, एट पॉइंट फोर की economy, with the bat twenty three run. पिछले गेम में एक विकेट, उससे पहले चार रन एक विकेट, छब्बीस रन एक विकेट, दो रन, तो है तो बढ़िया प्लेयर ये अभी बहुत। ब्लैक कुलेन छः मैचेस के अंदर आठ विकेट्स हैं, बॉलिंग फर्स्ट दो में चार, बॉलिंग सेकंड चार के अंदर चार, वेन्यू के ऊपर तीन मैचेस में छः विकेट, एक भी बार विकेटलेस नहीं गया है। और नॉल कॉर्नेल दो विकेट है बॉल सेकंड हेड टू हेड के अंदर। वेन्यू के ऊपर दो मैचेस में विकेटलेस गया, बॉलिंग फर्स्ट और बॉलिंग सेकंड। फॉर्म एक दो जीरो तीन एक दो। स्कनाजी क्लासिकल बैटर इस टीम के कप्तान है, बारह मैचेस में साढ़े चार सौ रन हेड टू हेड के अंदर। वेन्यू के ऊपर थोड़ा सा स्ट्रगल, सात मैचेस में एक सौ इक्कीस रन में, बट बैक करूंगा इस प्लेयर को, तेईस चालीस तेईस छः पंद्रह, बहुत सही खेला ये।
मैक्स होल्डन पाँच मैचों में 155 रन। लास्ट टाइम भी इस वेन्यू के ऊपर चमका था, जब इस साल यहाँ पर मिडिलसेक्स ने दो मैचेस खेले थे पहले भी, तो वो दो में से एक मैच में उसने 85 किया था आके, बहुत ही बढ़िया पारी थी वो, दो किया था एक मैच में, एक में 85 किया था। तो आप इसको जरूर ट्राई करना बैटिंग फर्स्ट के अंदर अगर ये इस गेम में खेलता है तो। इस वेन्यू को बहुत पसंद करता है, यहाँ पे इसका शतक भी है एक। हेनरी ब्रुक्स का दो में तीन, वेन्यू के ऊपर विकेटलेस। तो पिछले गेम में कॉर्नवेल का पहला पांचवा था तो लेफ्ट आर्म पेसर है, टॉम हेलम का दूसरा सातवां, कुलेन का तीसरा नौवां, हॉलमैन का चौथा छठवां, रियान हिगिंस का आठवां दसवां था। माइल्स सेवेंटी की तरफ चलते हैं। ग्यारह मैचेस में तीन सौ रन है। चेस मास्टर है इस पूरे टूर्नामेंट के अंदर, ये चेस के ऊपर बहुत खूब खेला है। पाँच बयालीस छः फिफ्टी नाइन, बैटिंग फर्स्ट में भी अच्छा आंकड़ा है और कंसिस्टेंसी बैटिंग सेकंड में ज़्यादा अच्छी है। वेन्यू के ऊपर दो रन है, बैटिंग फर्स्ट, फॉर्म जीरो बयालीस नाबाद इक्कीस नाबाद, आई मीन एक ही नाबाद है इक्कीस पे, उनचालीस बारह अस्सी तैंतीस उनतीस, सही खेला है इस बार ये। बेनक्रॉफ्ट पिछले दो मैचेस में टच में आया, उससे पहले फॉर्म खराब था इसका। चौवालीस चौंतीस दस जीरो जीरो सात नौ तीन, वेन्यू के ऊपर नहीं खेला। हेड टू हेड के अंदर तीन मैचेस में पैंसठ रन है, इक्यावन बैटिंग फर्स्ट, चार और दस चेस के ऊपर है। जेम्स ब्रेसी सात मैचों में एक सौ पाँच रन, दो कैच एक स्टंपिंग, बैटिंग फर्स्ट बत्तीस तैंतीस, चेस के ऊपर तीन आठ तेरह सोलह। सीरियसली कहूँ रेंज हिटिंग करने आता ही है, चल गया तो चल गया, हिटिंग करेगा, आड़े तिरछे एक दो शॉट बैठ गए, विकेट इसका सस्ते में चला जाएगा। फिर वेबस्टर गेम को चला रहा है अच्छे से, इकतीस रन से एटोडे के अंदर चेस करते हुए आया था, जीरो विकेट प्लस तीन ओवर का स्पेल था, कुछ पच्चीस रन दिए थे। फॉर्म देखो तैंतीस रन एक विकेट, सोलह रन जीरो विकेट, इकतीस रन जीरो विकेट, उनचालीस रन एक विकेट, तो बहुत सही खेला ये इस टूर्नामेंट के अंदर इस टीम के लिए। जैक टेलर जितनी तारीफ करें इतने कम है, दस मैच तीन सौ उनतीस रन है टूर के अंदर। यहाँ पर उन्नीस आएगा, ये मेरी मिस्टेक है ना कि डिज़ाइनर की, वो जस्ट यहाँ पे आपको पता होगा ओ पे अगर आप बटन दबा के रखते हैं तो नौ दबता है मोबाइल के अंदर, टॉप साइड के अंदर, तो मैं वहाँ पे नौ दबा रहा था जो ओ ही रह गया, तो दैट्स माई मिस्टेक. उन्नीस मैचेस के अंदर तीन सौ उनतीस रन है, यहाँ पे उन्नीस कर लो। वेन्यू के ऊपर चार मैच में सत्ताईस रन है, लास्ट मैच में प्लेयर ऑफ द मैच और अस्सी रन की पारी खेली थी मैच विनिंग। बेन चार्ल्सवर्दी तीन मैचेस के अंदर कुल मिला के भाई का उनतीस रन से, बैटिंग फर्स्ट तेरह, चेस के ऊपर बारह और चार, वेन्यू के ऊपर बावन रन से बैटिंग फर्स्ट करते हुए। कई गेम्स में मैच विनिंग नॉक खेली है इसने, बट डाउन the order आके खेल रहा है बीस तीस रन की पारी। ओलिवर प्राइस तीन मैचेस में फोर्टी नाइन रन है, पाँच विकेट है और फॉर्म देखो तीन, I mean with the bat तीन बैटिंग फर्स्ट, चेस पे फोर्टी सिक्स जीरो, वेन्यू के ऊपर दो विकेट है।
और ग्यारह रन है बॉलिंग सेकंड करते हुए। फॉर्म देखो, छः रन, एक run, zero run, zero wicket, सत्रह रन, एक विकेट, दो विकेट। इनके पास अब प्रॉपर स्पिनर आ चुका है टॉम स्मिथ, तो इसकी वैल्यू थोड़ी सी घट सकती है। मैट टेलर का आठ मैच में सात विकेट है, वेन्यू के ऊपर दो मैच में एक, बहुत ही ब्रिलियंट बॉलर है इस टूर्नामेंट के अंदर, अच्छी बॉलिंग कराई है। जॉश शॉ का चार में तीन विकेट, वेन्यू के ऊपर नहीं खेला, head to head clear and out. Form दो एक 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 तीन दो। डेविड बेन का पंद्रह मैच में पच्चीस, वेतरन है सीनियर मोस्ट प्लेयर, वेन्यू के ऊपर छः में छः, most important asset for this team. Tom Smith का सत्रह मैच में ग्यारह विकेट्स हैं। ये क्या करता है पता है, या तो विकेटलेस जाएगा तो एक विकेट निकालेगा, या फिर सीधा तीन तीन चार चार विकेट निकालता। देखो आप, तीन विकेट, जीरो विकेट, तीन विकेट, एक विकेट, चार विकेट, जीरो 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 एक तीन। तो ऐसा प्लेयर जब आप इसको ले रहे हो टीम में, कैप्टन वाइस कैप्टन करो या फिर लो ही मत, ग्रैंड लीग के लिए आज से। सत्रह मैच में ग्यारह विकेट्स है, वेन्यू के ऊपर सात मैच में दस विकेट, बहुत ही बढ़िया स्पिनर है, स्मार्ट। मार्चन डिलांगा, ग्रेमी वन बुरेन, जमन अख्तर। पिछले गेम में डेविड पेन का पहला, तीसरा, पंद्रहवा था। जॉश शॉ का दूसरा, पांचवा, तेरहवा, मैट टेलर का चौथा, आई मीन चौथा, छठवां, चौदहवा, टॉम स्मिथ का सातवां, नौवां, ग्यारहवा, सोलहवा, वेबस्टर का आठवां, दसवां, बारहवां था। <clears throat> Louis de Plooy versus Matt Taylor, तीन गेंद चार रन, एक इनिंग्स में एक बार आउट किया। ऑफ कटर I think डाली थी, स्लोअर बॉल थी वो, लेफ्ट आर्म पेसर है, उन्होंने लुइस डी प्लॉय को पॉइंट की तरफ, पॉइंट नहीं मिड ऑफ की तरफ आउट करवाया था। Martin Taylor against, I mean Martin Anderson versus Matt Taylor, पाँच गेंद तीन रन, एक इनिंग्स में एक बार आउट किया है। Jack Davis against Josh Shaw, एक बॉल जीरो रन, एक इनिंग्स में एक बार आउट किया है। रियान हिगिंस वर्सेस डिलंगा, आठ गेंद इक्कीस रन, दो आई मीन एक इनिंग्स में एक ही बार आउट किया है। जो Cracknell versus Tom Smith, forty forty one run, twenty eight balls, पाँच इनिंग्स में तीन बार आउट किया है। स्टेफन एस्केनाजी का कोई मैचअप ही नहीं है खास, मैक्स होल्डन का भी नहीं है, तगड़ा प्लेयर है। माइल्स हैमिट का भी कोई मैचअप नहीं है, बहुत सही फॉर्म में चल रहा है ये। बेनक्रॉफ्ट की बात करते हैं तो लुक हॉलमन ने उसको एक बॉल में जीरो रन देके एक बार आउट किया है, बहुत अच्छा लेग स्पिनर हो। वेबस्टर वर्सेस हिगिंस, नौ गेंद सत्रह रन, एक इनिंग्स में एक बार आउट किया है। जैक टेलर वर्सेस हॉलमैन, अड़तीस गेंद उनसठ रन, छः इनिंग्स में दो बार आउट किया रखा है। Common captain Webster, Ryan Higgins अलग जाना था, ल्यूक हॉलमन, Esknazi, Louis du Plooy, David Payne को भी आप रोटेट कर सकते हैं। टीम्स बना लें फटाफट। तो देखो कीपिंग सेक्शन मेरे पास सबसे बेस्ट ऑप्शन बेनक्रॉफ्ट ही है, आप चाहे तो जैक डेविस को भी बैक कर सकते हो, बहुत बढ़िया खेल रहा है ये, पिछले गेम में अच्छी इनिंग्स आई थी इसकी। आजा, क्या बात हो गई, सेकंड लास्ट में आई थी, एक सौ दो पॉइंट से देखे गया था, जिसमें फिफ्टी थी इसकी, अभी भी याद है मेरे को, क्विक फायर फिफ्टी थी वो, मात्र कितनी बॉल यार, पैंतीस बॉलों के अंदर तिरपन किया था इसने, तो बैक कर सकते हो। वैसे भी टॉप ऑफ द ऑर्डर में आके खेल रहा है, देखते हैं। जैक डेविस का बैटिंग ऑर्डर नीचे हो सकता है एस्केनाजी के आने की वजह से, बट देखने लायक होगा। माइल्स हैमंड स्पेशल फॉर्म में, जैक टेलर भी इस टूर्नामेंट के अंदर बहुत सही खेल रहा है। इसका बताऊँ सबसे बड़ा एडवांटेज क्या है, देख कैचेस बहुत पकड़ रहा है। देखो अदर पॉइंट बीस, अदर पॉइंट बारह, अदर पॉइंट सोलह, अदर पॉइंट बीस, बारह, मतलब हर मैच में इस बंदे ने बीस पॉइंट तो अदर्स दिए हैं बिना बैट को हाथ लगाए। दो कैच तो ले लेता है ये, और इसने बीस रन कर दिया तो पचास पॉइंट तो उस भाई के ऐसे हो जाते हैं। तो ये जो प्लेयर है ना फोर्टी सिक्स परसेंट ड्रीम टीम में है, बट एवरेज पॉइंट इसके तेरह मैचेस में फोर्टी सिक्स रहे हैं। ये दर्शाता है जब ये चमकता है तो बहुत तगड़ा चमकता है, तो बैक कर सकते हो, मैं अभी भी मना नहीं करूँगा आपको। और जो पास्ट मैच था उसके अंदर इसका बैटिंग ऑर्डर था नंबर पाँच पे, थ्री डाउन, जो इतना ख़राब नहीं है। आपका कॉल है प्योरली, मैं अभी भी यही कहूँगा, मेरा कॉल नहीं है। मैं बैक करूँगा एस्केनाजी को, जो ये रहे ये सीज़न से इसका खास गया नहीं है, कई गेम्स में तो फ्लॉप ही हुआ था भाई। ऑलराउंडर में Luke Holman the best pick, Webster, Matt Taylor, Ryan Higgins. और बॉलिंग में आ जाइए डेविड पेन, जॉश शॉ को भी आप चाहे तो बैक कर सकते हैं, ठीक ठाक पॉइंट दे रहा है, बट तीन ओवर डाल रहा है आजकल, चार ओवर पूरे नहीं कर रहा। टॉम हेलम पूरे चार ओवर आपको करके देता है, थोड़ा सा फॉर्म कंसर्न है। और ये जो हमारे कहाँ गए वो ब्लैक कुलेन, वो भी बहुत सही फॉर्म में चल रहा है। कहाँ पे दिया है इन्होंने इसको। टॉम स्मिथ को भी आप रोटेट कर सकते हैं, पिछले दो मैचेस में तीन तीन विकेट निकाल के आ रहा है, दो ही मैचेस खेले और नब्बे नब्बे पॉइंट्स दिए हैं। बहुत ही बढ़िया स्मार्ट स्पिनर है टॉम स्मिथ। बॉलिंग सेकंड में प्रीफर कर लेना चाहे तो बॉलिंग फर्स्ट में भी कर सकते हो। ये देखो ब्लैक कुलेन, ये ठीक ठाक पॉइंट से भी दी जाता है कई गेम्स के अंदर। पेस इसके पास रॉ, और ये ऑइन मॉर्गन का फेवरेट बॉलर रही है। द हंड्रेड के अंदर हमने देखा था जो पहला सीज़न हुआ था, इसको बहुत बैक किया था। तो मैं दो प्लेयर्स आप पे छोड़ रहा हूँ कि आप प्रीफर कर सकते हैं टॉम स्मिथ को, ब्लैक कुलेन को, जॉश शॉ को, या फिर आप यहाँ से जैक टेलर को प्रीफर कर लीजिए, मार्टिन एंडरसन आपके पास है। और देखिए आप किसको प्रीफर करना चाहते हैं। मेरे हिसाब से टॉम स्मिथ मेरे क्वेश्चन में बैठ रहे हैं अलॉन्ग विथ जॉश शॉ, क्योंकि मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि ग्लोचेस्टरशायर इस गेम में जीतेगी, इनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट गेम है। कैप्टनसी में आप बियो वेबस्टर कर सकते हैं, बट इस गेम में ओवर कर सकते हैं। लूक हॉलमैन पूरे चार ओवर डालेगा, विद द बैट भी वैल्यू है। रैग हिगिंस भी तीन या चार ओवर डालेगा। तो देख लेना आप किसको कैप्टन वाइस कैप्टन करना है। All the best, enjoy this game, see you soon, love you and all the best.